Hello everyone, welcome to my channel Priyanka vlog and cooking. आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ रसगुल्ले, और ये रसगुल्ले इतने आसान हैं ना कि आप किसी भी ओकेजन पर घर पे ही रसगुल्ले बना करके एंजॉय कर सकते हैं। इस रेसिपी में ना तो मैंने मैदा यूज़ किया है ना ही कॉर्नफ्लावर, सिर्फ दूध और चीनी से बहुत ही झटपट से ये रसगुल्ले बन करके तैयार हो जाते हैं। तो चलिए बिना देर किए अपनी रेसिपी बनाना हम स्टार्ट करते हैं। और हाँ, वीडियो को ना स्किप किए बिना देखिएगा एंड तक, ताकि सारे टिप्स और ट्रिक्स आपको मैं बता सकूँ। और अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। rasgulla बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो लीटर गाय का दूध लिया है। ये घर का दूध है, आप चाहें तो पैकेट वाला ले सकते हैं। इसको हमको एक बॉयल आने तक वेट करना है, ठीक है। गैस का फ्लेम फुल है, बस एक बॉयल आना है। आप चाहें तो भैंस के दूध से भी बना सकते हैं, लेकिन क्या होता है ना, जब भी आप रसगुल्लों को बना करके उसको चाशनी में बॉयल करते हो तो उसमें से फ़ैट रिलीज़ होता है और वो बहुत हैवी होते हैं और बहुत चूवी भी बनते हैं। तो गाय का दूध बहुत बेस्ट होता है रसगुल्ले बनाने के लिए। तो यहाँ पर इसको एक बॉयल लाना है। तो जब तक हमारा दूध बॉईल हो रहा है, chhena बनाने के लिए मैंने यहाँ पे Vinegar का सोल्यूशन बनाना है। तो यहाँ पे मैंने 20 एम एल Vinegar लिया है और मैं 20 एम एल ही इसके अंदर पानी डाल दूँगी, यानी जितना Vinegar उतना पानी। तो यहाँ पे मैंने 20 एम एल पानी ऐड करके इसका सोल्यूशन तैयार कर लिया है। तो जो दूध हमने यहाँ पे रखा है ये इसमें उबाल आ गया है, आप देख सकते हैं एक बार बॉईल आया है और मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम कर दिया है ऑफ। अब क्या करना है, एक लैडल की हेल्प से आपको जैसे वीडियो में दिखाई पड़ रहा है वैसे ही दूध को मिक्स करना है ताकि इसका टेम्परेचर जो है वो थोड़ा सा डाउन हो जाए, ठीक है। तो ऐसा आपको आठ से दस बार करना है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसी लैडल में Vinegar का सोल्यूशन डालेंगे एक बड़ा चम्मच जितना, और उसको धीरे से दूध के अंदर डाल के हल्के हाथों से चला लेंगे। आप देखोगे कि एक ही बार में डालने पर इसमें थोड़ी सी कर्डलिंग चालू हो जाएगी। तो थोड़ा सा सोल्यूशन हम इसके अंदर और डालेंगे। एक बार में सारा सोल्यूशन हमको नहीं डालना है, उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है, थोड़ा बहुत तो बच ही जाता है। तो आप देख सकते हैं, बस मैंने यहाँ पे दो बार डाला है। डेढ़ बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे Vinegar का सोल्यूशन डाला था और ये देखिए हमारा chhena दूध से अलग हो गया है और ये जो वे है वो भी अलग हो गया है। तो अब हमको ये सोल्यूशन और नहीं डालना है। तो अभी हमने जो chhena बनाया है उसको हमको छान लेना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा सा बर्तन लिया है, उसके ऊपर ऐसे एक स्ट्रेनर रख देना है और इसी के साथ मैंने एक कॉटन का रुमाल इसके ऊपर रख दिया है। तो अब हम ये जो chhena हमने बना करके तैयार किया था इसको इसके ऊपर ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने छेने को अच्छी तरीके से स्ट्रेन कर लिया है और ये जो वे बचा हुआ है इसको अभी हम साइड में रख देते हैं। आप चाहें तो इसे दाल, सब्ज़ी या फिर आटा लगाने के काम में ले सकते हैं। अभी हमको छेने को अच्छी तरीके से वॉश करना है ताकि जो Vinegar हमने डाला था इसकी स्मेल अच्छी तरीके से साफ़ हो जाए। तो यहाँ पे मैं नॉर्मल टैप वाटर से साफ़ कर रही हूँ chhena को। आप चाहें तो चलते नल के नीचे भी लगा करके धो सकते हैं।
तो यहाँ पर मैंने अच्छी तरीके से छेने को वॉश कर लिया है। सारा जो Vinegar का स्मेल था वो अच्छे से चला गया है। तो अब ये सारा कपड़ा इकट्ठा करके इसकी एक ऐसे पोटली बना लेनी है और हाथों से ज़ोर से प्रेशर लगाना है ताकि इसमें से जो एक्स्ट्रा पानी है वो भी ड्रेन आउट हो जाए। तो इसको कितना प्रेशर लगाना है और कब तक निचोड़ना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक पानी की आ, का जो फ्लो है वो एक स्ट्रिंग की तरह से गिर रहा है। तो इसको तब तक निचोड़ना है जब तक कि ड्रॉप बाय ड्रॉप ना गिरने लगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो प्रेशर लगाने पे ड्रॉप बाय ड्रॉप जैसा पानी गिर रहा है, तो यानी कि हमारा जो chhena है वो अच्छी तरीके से हमने निचोड़ लिया है, सारा पानी इसका ख़त्म हो गया है। और ज़्यादा प्रेशर लगाकर भी यहाँ पे सिर्फ ड्रॉप बाय ड्रॉप ही पानी गिर रहा है। तो अभी क्या करना है, इसको हमको छन्नी के ऊपर पोटली बना करके रख देना है। तो इसको निचोड़ रहे हैं, फिर भी थोड़ा-थोड़ा ही पानी गिर रहा है। तो अभी इसकी पोटली बना करके हमको इसको 10 से 15 मिनट के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा 20 मिनट के लिए यहाँ पे ऐसे ही छोड़ देना है, कोई एडिशनल वेट रखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे जो chhena हमने रखा था रेस्ट होने के लिए, इसको 15 से 20 मिनट हो गए हैं। तो अभी इसको खोल करके चेक कर लेते हैं। तो ये बहुत ही परफेक्ट chhena हमारा तैयार है। तो यहाँ पे हमारा chhena परफेक्ट है या नहीं ये पता करने के लिए आपको chhena से उठाना है और आपका हाथ गीला सा फील होगा, लेकिन chhena आपका एकदम पानीदार नहीं है, ना तो ये आपके प्लेट में चिपकेगा और ना ही हाथ में। तो यही टेक्सचर हमको चाहिए छेने का, ठीक है। तो अब क्या करना है, हाथों से इस तरीके से प्रेशर देके हथेलियों से ऐसे रगड़ना है, इसको रब करना है। इससे क्या होगा, हमारा जो chhena है वो स्मूथ होगा। इसका स्मूथ होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस स्टेप को करने के लिए आपको कम से कम 7 से 8 मिनट अपने यहाँ पे देने होंगे, वो भी बिल्कुल पेशेंटली, ठीक है। यहाँ पे अगर आपने जल्दबाजी करी है ना तो फिर आपके रसगुल्ले अच्छे नहीं बनेंगे। और अगर अभी भी आपका chhena गीला है, एक्स्ट्रा गीला है और थाली में बहुत चिपक रहा है, हाथ आपके गंदे हो रहे हैं, तो अभी भी इसको आप पोटली बना करके और एक्स्ट्रा रख सकते हो ताकि इसका पानी एक्स्ट्रा ड्रेन आउट हो जाए। तो यहाँ पे देखिए, जैसे वीडियो में आप देख रहे हैं ना, मैं हथेलियों से रब कर करके इसको नीड कर रही हूँ, इसका डो बना रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपका एक परफेक्ट chhena का डो तैयार है और ये कितना सॉफ्ट है और थाली भी मेरी एकदम क्लीन निकली है। मैं आपको छोटा सा पोर्शन तोड़ करके दिखा रही हूँ chhena का। ये देखिए एकदम बटर की तरह से इसका टेक्सचर है, एकदम स्मूथ है। बस ऐसा ही टेक्सचर हमको चाहिए। अगर आपको इस स्टेज पे भी बड़े-बड़े लम्ब्स दिखाई दे रहे हैं तो इसको थोड़ी देर के लिए आप और नीड कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारा chhena परफेक्टली तैयार है।
तो यहाँ मैंने chhena अपना प्रिपेयर कर लिया है। अगर आप इस स्टेज पे यहाँ पे कॉर्नफ्लावर या फिर मैदा डालना चाहते हैं तो दोनों में से कोई एक आपको डालना है, ठीक है। अगर आप डाल रहे हैं ना तो इसमें घर का जो चम्मच होता है ना उससे आधा छोटा चम्मच या फिर एक छोटा चम्मच आप डाल सकते हैं और उसको वापस से आपको नीड करना है एक मिनट के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे तो मैं अभी कुछ भी नहीं डाल रही हूँ इसमें, ना ही कॉर्नफ्लावर ना ही मैदा, सिर्फ दूध और चीनी से अपना rasgulla मैं तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पे मेरा डो अच्छी तरीके से प्रिपेयर हो चुका है। तो अब मैं शुगर सिरप की तैयारी कर लेती हूँ। तो शीरा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इस कप के मेजर से तीन कप चीनी लिया है, ठीक है। तीन कप चीनी लिया है। इस कप का मेजर है 250 ग्राम, ठीक। एक कप में 250 ग्राम आता है, तो मैंने तीन कप लिया है यानी 750 ग्राम। और इसका तीन गुना हमको पानी डालना है, ठीक है। तो यानी मैंने नौ कप पानी डाला है, तीन कप चीनी में नौ कप पानी। तो यहाँ पे पानी मिला करके हमको इसको गैस पे चढ़ा देना है और चीनी मेल्ट होने तक इसका वेट करना है और बराबर चलाते रहना है, नहीं तो क्या होगा, बेस में जाके चीनी चिपक जाएगी और आपका सिरप जल सकता है। तो इसको बराबर जब तक चीनी ना घुल जाए तब तक चलाते रहें। तो जब तक हमारा शीरा यहाँ पे पक रहा है तब तक हम chhena से बॉल्स बना लेते हैं। तो यहाँ पे जो डो है इसमें से थोड़ा सा पोर्शन इस तरीके से तोड़ लेना है और हथेलियों के बीच इस तरीके से घुमाते हुए एक क्रैक फ्री बॉल बना करके हमको तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे मेरा एक rasgulla बन गया है, ये देखिए। बिल्कुल इसी तरीके से आपको सारे ही रसगुल्ले बना करके रख लेने हैं। ध्यान देना है कि रसगुल्ले में एक भी क्रैक्स नहीं आने चाहिए। जहाँ से क्रैक आएंगे ना फिर आपका सिरप में ये rasgulla बॉईल होते टाइम वहाँ से फूट सकता है। तो यहाँ पे मैंने बाकी के सारे बॉल्स भी बना करके तैयार कर लिए थे। तो मैंने दो लीटर दूध से यहाँ पर पच्चीस रसगुल्ले के बॉल्स बनाए हैं। आप अपने हिसाब से साइज़ को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो शुगर सिरप हमने रखा है इसमें बॉईल आने वाला है। तो अब इस स्टेज पे मैं इसमें डाल रही हूँ दो से तीन चम्मच करीब कच्चा दूध। कच्चा दूध डाल के इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। कच्चा दूध डालने की वजह से क्या होता है ना, जो चीनी की इम्प्योरिटीज़ हैं वो ऊपर आ जाती हैं, तो उसको ईज़िली हम निकाल सकते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो चीनी की इम्प्योरिटीज़ थी वो ऊपर आ गई हैं। तो एक स्ट्रेनर की हेल्प से इस तरीके से आप इसको छान करके निकाल दीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शुगर सिरप में अच्छा बॉईल आ रहा है। तो मैं यहाँ पे अलग से पतीली में करीब आधा लीटर जो सिरप है उसको निकाल के रख लेती हूँ ताकि ये ठंडा होता रहे जब तक कि हमारे रसगुल्ले पक रहे हैं।
ऐसा करने से क्या होगा ना कि जब हमारे रसगुल्ले पक जाएंगे तो हम इसमें ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे शुगर सिरप में रम्बलिंग बॉईल आ रहा है। तो बस इसी बॉईल को ख़त्म ना करते हुए हमको यहाँ पे रसगुल्ले डालने हैं। अगर इस टाइम पे आपके रसगुल्ले का शेप ख़राब हो गया है तो वापस से आप इसको शेप दे करके इसके अंदर डाल सकते हैं। बस एक बात का ध्यान देना है कि ये जो बॉईल है वो कम नहीं होना चाहिए, अच्छे से बॉईल होते रहना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने सारे रसगुल्ले के बॉल्स को सिरप में डाल दिया है। अब क्या करना है, एक लैडल की हेल्प से ये जो बीच में पानी है ना, शुगर सिरप है, इसको रसगुल्ले के ऊपर हमको थोड़ा-थोड़ा डालते रहना है और इसको ओपन पैन में ही हम पाँच मिनट तक लगातार बॉईल होते रहने देंगे। इसको ढकना नहीं है, पाँच मिनट के लिए तो बिल्कुल नहीं ढकना है, उसके बाद हम इसको ढकेंगे। शुगर सिरप डालते हुए आपको बस एक बात का ध्यान रखना है यहाँ पर कि जो लैडल का एज है ना, ये हमारे रसगुल्लों को टच नहीं होना चाहिए। अभी ये बहुत डेलिकेट है, अगर ज़रा सा टच हुआ तो ये टूट सकते हैं। तो बहुत ही आराम आराम से हम इनके ऊपर शुगर सिरप डालते रहेंगे अगले पाँच मिनट तक के लिए। रसगुल्ले को बॉईल होते हुए अभी पाँच मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे रसगुल्लों का साइज़ जो है वो डबल हो गया है। तो अब हम यहाँ पे पानी को थोड़ा सा स्टर करेंगे और बैक ऑफ the ladle से आप इस तरीके से रसगुल्लों को थोड़ा सा हिला दीजिए। मिसप्लेस कर देंगे तो क्या होगा, ये चारों तरफ से पकना शुरू हो जाएंगे। तो अभी ये थोड़े से फर्म हो गए हैं, इसलिए हम बैक ऑफ the ladle से इसको चला सकते हैं। तो अब यहाँ पे पाँच मिनट हो गए हैं, तो अब इसको हम कवर करके दस मिनट के लिए पकने देंगे। तो जब आप इसको ढक दोगे ना तो आप देखोगे कि जो यहाँ पे सिरप में जो झाग बन रहा है ना, वो हमारे रसगुल्ले को कवर कर लेगा और उसको चारों तरफ से पका लेगा। तो अब हमको इसको ढक करके दस मिनट के लिए पका लेना है और इसको बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है। यहाँ पे रसगुल्लों को पकाते हुए दस मिनट हो गए हैं, इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये काफ़ी फर्म हो गए हैं। तो अब मैं इसको एक स्पैचुला की हेल्प से थोड़ा-थोड़ा सा चला देती हूँ। अगर आपके पास स्पैचुला नहीं है तो आप लैडल के बैक से इसको हल्के-हल्के चला सकते हैं। बस ध्यान देना है कि एज नहीं टच होना चाहिए। तो यहाँ पे अभी हम इसको बिना ढक्कन के पाँच मिनट तक के लिए और बॉईल होने देंगे। तो यहाँ पे ओपन पैन में हमको फिर से इसको पाँच मिनट हो गए हैं पकाते हुए। हमारा rasgulla अच्छी तरीके से पक चुका है। तो अब जो हमने चाशनी पहले से ही तैयार करके रख दी थी उसके अंदर धीरे-धीरे ऐसे हमको रसगुल्ले उठा करके डालने हैं। ध्यान देना है कि हमको ये रसगुल्ले स्ट्रेन करके नहीं डालने हैं, इसको थोड़े-थोड़े शीरे के साथ में ही हमको अलग निकालना है।
तो यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम ऑफ करके सारे रसगुल्लों को दूसरे पतीले में ट्रांसफ़र कर लिया था। तो ये देखिए, मैंने इसको अलग पतीले में निकाल लिया है और ये हमारे परफेक्ट गर्मा गर्म rasgulla तैयार हैं। लेकिन अभी इसमें थोड़ी सी कसर है, वो ये कि इसको हमको चार घंटे के लिए अभी ऐसे ही छोड़ देना है, क्योंकि ये गर्म होते हैं ना तो एक्स्ट्रा सॉफ्ट होते हैं। तो ये पके हैं या नहीं मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक बोल में तीन रसगुल्ले निकाले हैं और आप देख सकते हैं ये सतह पर ऐसे फ्लोट हो रहे हैं ना सरफेस के ऊपर, तो यानी कि आपके रसगुल्ले जो हैं वो परफेक्ट हैं। अगर ये नीचे बैठे-बैठे होंगे ना तो मतलब आपका rasgulla हैवी बना है और ये अच्छे से पका नहीं है। तो मेरे ये गर्मा गर्म रसगुल्ले तैयार हैं। तो मैं इनको अभी चार से छः घंटे के लिए रेफ्रिजरेट करूँगी और उसके पहले मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कुछ स्ट्रैंड केसर के। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ स्किप कर दीजिए। इससे कलर थोड़ा सा अच्छा आ जाता है। तो यहाँ पे चार से छः घंटे रेफ्रिजरेट करने के बाद आप देख सकते हैं rasgulla कितना सुंदर लग रहा है। केसर डाला है मैंने और इसका कलर देख रहे हैं कितना प्यारा है। और मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना स्पॉन्जी और जूसी है। ये देख रहे हैं आप, अच्छी तरीके से इसके अंदर सारा सिरप जो है वो सोख हो चुका है। तो मैं इसको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर से उतना ही स्पॉन्जी है और इसको मैं अगेन प्रेस कर रही हूँ तो इसमें से फिर भी जूस निकल रहा है। तो हमारा ये परफेक्ट rasgulla तैयार है। मैं इसकी प्लेटिंग कर लेती हूँ।
सो देखिए फ्रेंड्स, मेरी तो ये परफेक्ट rasgulla की रेसिपी बन करके तैयार है और मेरी ये रेसिपी आपको अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक और शेयर कीजिएगा। इसको बना करके आप ज़रूर ट्राई करना और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ कमेंट में ज़रूर शेयर करना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो इसको सब्सक्राइब किए बिना मत जाएगा, ताकि इसी तरीके की यमी रेसिपीज़ के साथ मैं मिल सकूँ आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।